गाइस आज होने वाला है चेन्नई वर्सेस कोलकाता के बीच में आईपीएल का बाईसवां मुकाबला। और दोस्तों ये मुकाबला बहुत ही ज़्यादा बड़ा मुकाबला होने वाला है। मैं आज आपके लिए कंफर्म विनिंग टीम लेके आया हूँ, plus pitch report, team report, match report, match analyse, injury report और दोस्तों विनिंग टीम भी बताऊंगा कि आज कौन सा टीम जीतने वाली है। लेकिन जिन लोगों के पास टाइम नहीं है उनके लिए फ्री में यहाँ पे आपके लिए टीम अवेलेबल है, आप टीम क्रिएट कर सकते हो। इस टीम के साथ कैप्टन मैंने रसल को आ, कैप्टन मैंने नरेन को रखा है और वाइस कैप्टन यहाँ पे हमने रसल को रखा है। अब दोस्तों देखो ज़्यादा प्लेयर हमने कोलकाता से लिया है क्योंकि पता नहीं क्यों कोलकाता की बैटिंग लाइनअप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमें देखने को लग रही है। सो इसलिए हमने कोलकाता से ज़्यादा प्लेयर लिया है और ये मेरी टीम होती है, आप इस टीम के साथ ज्वाइन कर सकते हो, Myfab11 में ज्वाइन करके खेल सकते हो, ठीक है। तो चलो बात करते हैं यहाँ पे आज के मैच इन्फॉर्मेशन की। एंड हर एक इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, एक एक छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपके लिए यहाँ पे लिख के रखा हुआ है, तो अच्छे से देखो, एक एक करके मैं आपको आज के इस वीडियो में समझाऊंगा। सो लास्ट मुकाबले में पैट कमिंस की टीम यानी कि हैदराबाद ने यहाँ पर चेन्नई को बहुत ही बुरे तरीके से हराया था। सो आशा करते हैं कि जिन्होंने पांच बार लगातार ट्रॉफी उठाया है यानी कि चेन्नई सुपर किंग, वो आज का मुकाबला जीतेगी और बहुत ही ज़्यादा हद तक चांस है कि वो कमबैक करेगी। यहीं पे अगर देखा जाए कोलकाता, तो कोलकाता में सुनील नरेन इतने अच्छे खेल जाते हैं स्टार्टिंग के छः ओवर में कि उनकी टीम एक तरफा मैच जीत जाती है। अस्सी रन नब्बे रन वो छः ओवर में ही बना देते हैं, जिसके बाद और प्लेयर को बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाती है बैटिंग करने में और उनकी टीम ढाई सौ दो सौ तीस ऐसे रन स्कोर कर रहे हैं। देन यहाँ पे बात करते हैं हम लोग प्लेइंग इलेवन की कि आ, कौन सा कंफर्म आज का प्लेइंग इलेवन होने वाला है। सो उससे पहले मैच इन्फॉर्मेशन कुछ देख लेते हैं। अगर आप लोग लाइव मैच देखना चाहते हो तो आप Star Sports Network, Jio Cinema और उनके वेबसाइट पर देख सकते हो। साढ़े सात बजे ये मैच है। पिच होने वाला है आपको चिदम्बरम स्टेडियम जो कि चेन्नई में है और इस पिच की खासियत क्या है वो हम लोग आगे बात करते हैं, बट पहले प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। सो चेन्नई सुपर किंग की प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो ऋतुराज गायकवाड़ हो जाते हैं, रचित रविंद्र रचित रविंद्र की झलकियाँ दिखी नहीं है बट हल्का फुल्का दिखा है, बट ये बहुत अच्छे प्लेयर है। अजिंक्य रहाणे हाईएस्ट स्कोरर रहे आपको चेन्नई के। Then Moin Ali हो जाते हैं, Daryl Mitchell, Shivam Dube, Shivam Dube hero थे लास्ट मैच के बाद फिर भी हार गई थी टीम। रविंद्र जडेजा हो जाते हैं, अच्छे बैटिंग करते हैं, बॉलिंग तो अच्छे करते ही हैं। एम एस धोनी हो जाते हैं, जिनकी अगर एक ओवर भी कोई देख लेता है, दो से तीन बॉल भी, तो सबका दिल खुश हो जाता है। धोनी के फ़ैन होते हैं, कॉमेंट करना वीडियो में। दीपक चहल, तुषार देशपांडे और थिक्सना। दोस्तों पथिराना के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन फ़िलहाल मुझे नहीं है, अगर कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता है कि पथिराना खेलने वाले हैं नहीं तो मैं आपको अपडेट करूंगा थोड़े टाइम में अपने टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। फिलहाल अगर पथिराना नहीं खेलेंगे तो उनकी जगह पर थिक्सना खेलेंगे। और लास्ट मैच में अगर देखा जाए तो पथिराना के नहीं होने के वजह से भी उनकी टीम हारी है, ऐसा भी हो सकता है, चूँकि बहुत लास्ट ओवर में आके बहुत अच्छी बॉलिंग कराते हैं जिनको थोड़ा सा बीट करना मुश्किल हो जाता है। यहीं पे देखा जाए कोलकाता नाइट राइडर, तो कोलकाता नाइट राइडर में यहाँ पे सुनील नरेन ओपनिंग करते हैं फिलिप सॉल्ट के साथ और यहाँ पे सुनील नरेन इतना मार देते हैं कि सामने वाला का छक्के छूट जाते हैं। वेंकटेश अय्यर हो जाते हैं मैच में, अगर सुनील नरेन आउट होते हैं छः ओवर सात ओवर के बाद तो उनके बाद पारी को संभालते हैं श्रेयस अय्यर के साथ। और रिंकू सिंह और रसल की शानदार पारी हमें देखने को मिलती है लास्ट के कुछ सोलह से लेके बीस ओवर में और अच्छे खेलते हैं। यहाँ पे एक न्यू यंगस्टर प्लेयर है जो कि अंग अंगक्रीस रघुवंशी, जिनको देखना होगा। ग्रैंड लीग में आप ट्राई करना इनको। लास्ट मैच में हमने इनकी कुछ झलकियाँ देखी थी, अच्छे बैट्समैन लग रहे हैं, सो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। रामदीप सिंह हो जाते हैं, मिचेल स्टार्क, हर्षित राणा और वरुण चक्रवर्ती। दोस्तों मिचेल स्टार्क को इस ईयर बहुत मार पड़ी है, तो मैं इनको आज के मैच में इनको अपने एज अ बॉलर पिक भी नहीं करने वाला हूँ। हर्षित राणा को करूँगा और वरुण चक्रवर्ती को कर सकते हैं। पिच की बात कर लेते हैं, बट उनसे पहले कुछ ऐसे प्लेयर है आज के मुकाबले में जो अभी तक के हाईएस्ट स्कोरर रहे हैं और जिनको आपको अपने टीम में रखना चाहिए। हेनरी क्लासन जिन्होंने 177 रन बनाए हैं चार मुकाबले में, अभिषेक शर्मा जिन्होंने एक सौ इकसठ रन बनाए हैं चार मुकाबले में, शिवम दुबे जिन्होंने 148 यानी कि 148 रन बनाए हैं चार मुकाबले में, एडम एकरमैन और Ajinkya Rahane, Travis Head. Travis Head को चाहो तो इग्नोर करके चल सकते हो और अजिंक्य रहाणे को भी, बट ये टॉप के चार प्लेयर आपको अपने टीम में रखने हैं क्योंकि ये बेस्ट पिक होने वाले हैं आज के मुकाबले के। सो आ, बात करते हैं पिच की। सो दोस्तों पिच जो आपको होने वाला है, हैदराबाद का ये पिच है और इस पिच की खासियत क्या है कि 188 के आसपास इस पिच पे रन लग जाते हैं और टॉस जो भी टीम इस पिच पे जीतेगी उनके लिए विनिंग का इस पिच पे एक अच्छा और बेस्ट फैक्टर होने वाला है। और इस पिच पे हाईएस्ट स्कोरिंग अभी तक का रन लग चुका है। आपने सनराइजर्स हैदराबाद वर्सेस मुंबई वाला मैच में देख लिया होगा, जिसमें आई थिंक 278 या 79 के आसपास रन लगे थे, जो कि हाईएस्ट स्कोरर अभी तक का है, जो कि इसी पिच पे लगे थे। ठीक है, सो इस पिच पे बहुत रन बरसते हैं और अगर ट्रैक चेंज हो जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। 200 तक वैसे नॉर्मल इस पिच का है, इस पे रन लग जाते हैं। अगर बात किया जाए कि किसको ज़्यादा यहाँ पे विकेट मिलती है तो 10 विकेट अगर गिरते हैं मैच में तो उसमें से 7 विकेट पेसर को मिलते हैं और 3 विकेट स्पिनर को मिलते हैं। तो पेसर को आपको अपने टीम में ज़्यादा रखना है। और बैटिंग पिच है, ज़्यादातर इस पिच पे बैटिंग पिच ही है, तो बैटिंग में ज़्यादा मज़ा आएगा। बॉलर को बहुत कम विकेट मिलेंगे, लेकिन बैटिंग पिच है, फुल्ली बैटिंग पिच है, इसलिए मैंने आपको ये एक्स्ट्रा ये मैंने आपको दिखाया कि कौन से अच्छे बैट्समैन हैं हमारे पास। तो ये ट्राई करो कि छवों को रख लो, अगर रख लिया तो आपकी एक बैटिंग लाइनअप बहुत स्ट्रॉन्ग टीम होगी, क्योंकि ऐसे पिच में जिस पे रन स्कोर करना बहुत आसान है, आपके लिए अच्छे साबित हो सकते हैं। ठीक है, तो प्लेइंग इलेवन मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, बट उससे पहले हम लोग विनिंग कॉम्बिनेशन देख लेते हैं कि आज किसके जीतने के चांस है आज के मुकाबले में। बट अगर आप लोग खेलना चाहते हो विनिंग पे तो मैं आपको कुछ ऐप बता देता हूँ, उसमें आप ज्वाइन कर लो। सो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप यहाँ पे आना और सिंपली इस पर क्लिक करना पिन पे, ऊपर में आपको यहाँ पे तीन एप्लीकेशन मिलेगी, मेलवेट, वन एक्स बेट, वेट विनर, ठीक है, और एक है ओपा ट्रिपल एट। इसमें से आप ज्वाइन कर लेना, जिसमें आपको तैंतीस हज़ार रुपये का बोनस भी मिल जाता है। इसको मैं हटा दूंगा, तैंतीस हज़ार का बोनस मिलता है, प्रोमो कोड यूज़ करना PGR। आपको प्रेडिक्शन करना होता है कि कौन सा टीम मैच जीतेगी, टॉस जीतेगी, ठीक है। और ये अभी मैं आपको बता ही रहा हूँ कि कौन सा टीम जीतने वाली है, तो आप इससे खेल के भी पैसे कमा सकते हो।
इसी के साथ साथ मैं अपने टेलीग्राम पे आपको एक फाइनल टीम भी देता हूँ, जो कि टॉस के बाद देता हूँ, जो अपने हिसाब से मैं क्रिएट करता हूँ लास्ट एट द मोमेंट पे। और आप इसमें ज्वाइन करोगे तो आपको ये फ़ायदा भी होगा, प्लस आपको आज के मुकाबले में पचास हज़ार रुपये का गिव अवे भी होने वाला है vision11 पे। और एक और ऐप है जिसपे आपको पचास हज़ार का गिव अवे आज के मुकाबले में होने वाला है, जो कि है Mymaster11, इसमें भी आपको होने वाला है। तो ये दोनों का लिंक आपको हमारे टेलीग्राम पे और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेंगे। और, और, अ, विनिंग प्रेडिक्शन ऐप पे ज्वाइन करना हो तो इनमें से आप किसी में भी ज्वाइन कर लो, आपको बस विनिंग पे खेलने का मौका मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो बात करते हैं आज के विनिंग टीम की। वैसे तो आज के मुकाबले में जो भी टीम टॉस जीतेगी उनके लिए आज विनिंग करना थोड़ा सा ज़्यादा आसान होगा, बट ये पिच ऐसा है कि जितना ज़्यादा आप रन स्कोर करोगे उतना आपके जीतने के चांस रहेंगे, ठीक है। तो, अ, kkr की बैटिंग लाइनअप ज़्यादा अच्छी है, अ, चेन्नई सुपर किंग्स से, सो जीतने के चांस भी kkr के ज़्यादा है, अ, due to, uh, batting lineup factor आप कह सकते हो। बट, अ, यहीं पे हम देखते हैं इन दोनों के बीच में अभी तक लाइफ टाइम मुकाबले खेले गए हैं उनतीस मुकाबला, जिसमें से चेन्नई ने अठारह जीता है और कोलकाता ने दस जीता है। अब दोस्तों देखो, अगर आप इस पोजीशन के हिसाब से समझोगे, पुराने रिकॉर्ड के हिसाब से, तब तो चेन्नई सुपर किंग एक तरफा मुकाबला जीत रही है। लेकिन अगर आप इस ईयर का परफॉर्मेंस, बैटिंग लाइनअप और कोलकाता के परफॉर्मेंस देखते हो तो उसके हिसाब से लगेगा कि आपको कोलकाता जीत रही है, पर प्लस कोलकाता बहुत अच्छे फॉर्म में भी है, एक एक प्लेयर इसके फॉर्म में है, ठीक है। सो यहाँ पे आप देखो, आप टेक्निकली खेलना चाहते हो वो या विनिंग, मैं कहूँगा कि टॉस तक का वेट करो, जो भी टीम टॉस जीतेगी उनके मैच जीतने के चांस डायरेक्टली बढ़ जाएंगे। बट अगर आप रिकॉर्ड के हिसाब से देखते हो तो चेन्नई सुपर किंग यहाँ पे हर तीन में से दो मुकाबला जीतती है, ठीक है, हर तीन में से दो मुकाबला जीतती है। So and Kolkata Knight Rider यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत ही इनका ख़राब रेशियो, तीस में से मात्र दस मुकाबला ही जीती है। तो आशा करते हैं कि आज का मुकाबला मुझे ऐसा लगता है कि कोलकाता ही जीतेगी, चेन्नई को थोड़ा सा आज के मैच में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलो टीम देखते हैं एक बार अच्छे से और आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूं कि कैसे आप इसमें अपने हिसाब से एक विनिंग टीम बना सकते हो और खेल सकते हो। तो Myfab11 में ज्वाइन नहीं हो तो पहले तो आप ज्वाइन कर लो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अच्छी एप्लीकेशन है, मैं इसमें बहुत टाइम से खेल रहा हूँ। PGR refer code use करना, जिससे आपको सौ रुपये का बोनस भी मिल जाएगा, ठीक है। एंड इसमें आप विनिंग प्रेडिक्शन पे भी खेल सकते हो कि कौन सा टीम टॉस जीतेगी, कौन सा टीम मैच जीतेगी, ये सभी पे भी आप इसमें प्रेडिक्शन करके खेल सकते हो। सो, यहाँ पे टीम की बात करते हैं तो सॉल्ट को मैंने as a wicket keeper section में लिया है। बैटिंग सेक्शन में शिवम दुबे, रचिन रविंद्र, ऋतुराज गायकवाड़ और यहाँ पे रघुवंशी और रिंकू सिंह हो जाते हैं। दोस्तों देखो यहाँ पे रघुवंशी जो कि एक यंगस्टर है, अगर आप चाहते हो तो इनको आप ड्रॉप करके वेंकटेश अय्यर को ट्राई कर सकते हो। वो क्यों? चूँकि आते हैं नीचे लेकिन अच्छा बैटिंग करके जा रहे हैं, इनको आप ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर में हमारे हो जाते हैं रसल, सुनील नरेन और रविंद्र जडेजा। बॉलिंग की बात करते हैं तो हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती, मैं यहाँ पे स्टार्क को ड्रॉप करके चलूँगा, पता नहीं क्यों, बट मार बहुत खा रहे हैं ये, विकेट भी मिल जाती है बट मार बहुत ज़्यादा खा रहे हैं। सुनील नरेन को कैप्टन, वाइस कैप्टन यहाँ पे रसल को रखा है। अब अगर आपके दिमाग में अगर दस परसेंट भी है कि चेन्नई आज का मुकाबला जीतेगी, फिर आप अपने हिसाब से टीम को चेंज करो, क्योंकि मैंने कोलकाता के जीतने के हिसाब से मैंने टीम क्रिएट किया है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से इसको चेंज करो और एक दो प्लेयर एक्स्ट्रा आप ले लो, कहाँ से, चेन्नई से।
जिससे आपकी विनिंग कॉम्बिनेशन बनेगी। अजिंक्य रहाणे को ट्राई कर लेना, अगर कोलकाता जीतेगी, चेन्नई जीतेगी तो उसमें अजिंक्य रहाणे का बड़ा हाथ होने वाला है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।